आप देख रहे हैं Dream Big Champion of the Day powered by Dream 11 और इस सेगमेंट के लिए हमने चुना है आयरलैंड और Netherlands के बीच जो मैच खेला गया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, वहाँ से एक खिलाड़ी, और कौन है वो खिलाड़ी? अगर आपने इस मैच के बारे में कुछ भी सुना होगा तो आपको हैरानी नहीं होगी, हमने Curtis Campher को यहाँ पर चुना है। तो हमारे साथ इस सेगमेंट में चर्चा करने के लिए जुड़ते हैं दीप दास गुप्ता। दीप, जिन दर्शकों ने मैच नहीं देखा उनको बता दें कि चार विकेट चटकाई कैंपर ने 26 रन देकर अपने चार ओवर में, लेकिन वो चारों wicket I one after the other, तो हैट्रिक ली, उसके बाद वो चौथी विकेट लेते हैं। दीप, मैं देख रहा था अपना पांचवा टी ट्वेंटी आए ये खेल रहे हैं और पांचवें मैच में ही इनका नाम जुड़ गया है दो टी ट्वेंटी लेजेंड्स यानी कि लसित मलिंगा और राशिद खान के साथ, जिन्होंने इससे पहले ये कारनामा किया था।
बहुत बड़ा ये अचीवमेंट आप कहेंगे, चार गेंदों पे चार विकेट लेना। और साथ में अगर मैच सिचुएशन की बात करें तब तक ठीक ठाक चल रहा था Netherlands के लिए, इक्यावन पे दो विकेट, और लग रहा था कि चलो अच्छा ये पारी चलने वाला है और ठीक ठाक रन बनने वाले हैं, लेकिन मैच काफी हद तक अपने नाम कर लिया वहीं पे आयरलैंड ने जब कैम्फर ने वो चार विकेट चटकाए, और जिसमें से ठीक है थोड़ा सा आप कह सकते हैं लकी रहे ए, एक आधा विकेट, लेकिन एंड ऑफ द डे जो खासकर बीच के जो दो डिलीवरीज थे जहाँ पे टेंडर्स काटा आउट हुए, वो अच्छे डिलीवरीज थे, फुल स्विंग हुआ, थोड़ा सा अंदर की तरफ आया बॉल, और हाँ इट्स अ ह्यूज अचीवमेंट. जिन लोगों का आपने नाम लिया उस एक ही ब्रैकेट में उनका भी नाम जुड़ गया, एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है।
जैसे दीप बता रहे थे कि शायद दो विकेट्स थोड़े लकी माने जाएं, वो इसलिए क्योंकि एक बहुत शॉर्ट पिच गेंद भी उसको छोड़ा जा सकता था, अगली गेंद बहुत ही वाइड गेंद थी उसे भी छोड़ा जा सकता था, लेकिन कहीं ना कहीं शायद वो इनएक्सपीरियंस जो बल्लेबाजी का है वो काम आया और उनको विकेट मिले। लेकिन आ, पूरी टीम के लिए ये बहुत बड़ा दिन इसलिए भी होगा आयरलैंड के लिए क्योंकि इससे पहले दो जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मुकाबले हुए थे दोनों बार Netherlands जीती थी।
जी बिल्कुल, स्वीट रिवेंज जिसे कहेंगे आप, क्योंकि जैसे आपने कहा कि वर्ल्ड कप का ये ये जो मंच है ये बहुत बड़ा मंच है, वहां पे आप थोड़ा सा आपके दिमाग में रहता है क्योंकि आप अमूमन खेलते नहीं है एक दूसरे के साथ उतना ज्यादा। आयरलैंड और Netherlands की मैं बात कर रहा हूँ, तो जब आप खेलें दिमाग में रहता है कि पीछे क्या हुआ है, और वहीं पे, और ये सिर्फ जीत नहीं, ये कन्विंसिंग जीत था, तो उस लिहाज से मेरे ख्याल से हाँ रिवेंज कह सकते हैं आप।
दीप, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी चर्चा के लिए। तो आप देख रहे थे Dream Big Champion of the Day powered by Dream 11।